दोस्तों, ipl 2025 को लेकर mega auction जारी है और mega auction के पहले दिन सात खिलाड़ियों के खरीदने के बाद अब kolkata knight riders की टीम mega auction के दूसरे दिन तीन और बड़े खिलाड़ी को खरीद चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी लोगों को बता दें कि कोलकाता की टीम ने सबसे पहले तो Rovman Powell को डेढ़ करोड़ की बेस प्राइस में खरीदा। उसके बाद दोस्तों kolkata knight riders की टीम ने Manish Pandey पे बोली लगाई और उनको बेस प्राइस पचहत्तर लाख रुपये में खरीद लिया है। जी हाँ दोस्तों, Manish Pandey की एक बार फिर से KKR की टीम में वापसी हो चुकी है। आप सभी लोगों को बता दें कि Manish Pandey के ipl में अच्छा खासा करियर रहा है और ipl में ये एक सौ इकहत्तर मैच खेल चुके हैं, जिसमें करीब 30 के एवरेज और 121 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हुए इन्होंने 3850 रन बनाए हैं। इसके अलावा दोस्तों kolkata knight riders की टीम ने तीसरे खिलाड़ी के रूप में तेज गेंदबाज Spenser Johnson को खरीदा है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि Spenser Johnson का बेस प्राइस दो करोड़ रुपये रखा गया था, लेकिन कोलकाता की टीम ने इन्हें दो करोड़ अस्सी लाख रुपये में खरीदा है। आपको बता दें कि ये एक तेज गेंदबाज हैं और इंटरनेशनल में इन्होंने आठ टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं, जिनमें दोस्तों इन्होंने करीब नौ के इकॉनमी रेट से गेंदबाजी की है और चौदह विकेट चटकाने में कामयाब रहे हैं। तो दोस्तों कोलकाता की टीम ने ये टीम काफ़ी अच्छी बाइंग की है। आप हमें कमेंट में बताएं कि आपको ये खिलाड़ी कैसे लगे, अपनी राय हमें नीचे ज़रूर दें।